जन्परद शामली में कस्वा जिन्जाना में फरजी वाड़ा का एक बड़ा मामला सामने आया है फरजी वाड़ा करने वाले ने एक मृत्यू व्यक्ति के जमिन के फरजी का अगजात तयार कर पंजब नैशनल बैंक जन्जाना की शाखा से पशुपालन के लिए 2020 में एक लाग साथ हजार रुपे का रिन बैंक से निकाल दिया इस मामले का खुलासा जब हुआ जब बैंक में मृत्यक व्यक्ति के पुत्र को बैंक से निकल गई धनराशी का जमा करने का नोटिस ज्वारी किया पेडित व्यक्ति अपने साथ हुए फ्रॉट को लेकर बैंक अपरादियों के साथ साथ जनपत के आलाधिकारियों के दर्बार में गुहार लगा रहा है लेकिन पेडित के शिकायत सुनने को कोई भी तयार नहीं है पुरा मामला जनपत के कहराना तहसिल के गाउं गोगावान अनिवासी पिरित किसान कल्लू का है जहां कल्लू के पिता बीजा की दो फरवरी 2015 में मौत हो चुकी है लेकिन किसे शातर दिमा के व्यक्ति ने मृतक किसान बीजा के नाम के फर्जी दस्तवे जो तयार कर 2020 में बीजा के नाम से पशुपालन हेतो पंजाब नैशनल बैंक के जिंजाना शाखा से एक लाग साथ हजार रुपे निका लिए मामले का खुलासा जब हुआ जब बैंक ने विगर दिनों मृतक किसान बीजा के पुत्र कल्लो से बैंक रण की वसूली के लिए नोटिस चारे किया उधर कल्लो का कहना है कि नोटिस दे कर उसके होश फाक्ता हो गए और उसने बैंक जाकर बैंक मैनेजर को अपने पिता का 2015 कम रित्यों का प्रमान पत्र दिखा कर किसी भी प्रकार के लोन लेने की बात से इंकार किया कल्लो का आरोप है कि बैंक मैनेजर सहित कोई भी अधिकारी उनके शिकायत सुनने के लिए तयार नहीं है कलू ने हार ठक कर जिलाधिकारी शामली को पत्र लिकर पूरे मामले की जांच करने तथा आरोपी फ्रॉड करने वाले व्यक्ति के विरुध कानूनी कारवाई करने तथा बैंक अधिकारियों द्वारा उससे किसी भी प्रकार की वसूली के जाने के निर्देश देने है तो ग पताएगा तो आप बैंक में नहीं गए ते जी बैंक में अधिकार रहे महांगने आता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए लिंक से जॉइन करें रॉयल बुलिटिन का वाट्सप ग्रोप और पाएं हर खबर सबसे पहले अपने वाट्सप पर अपने आसपास की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और इस वीडियो पर कॉमेंट के जरीए अपनी राय देना ना भूले